जय हिंद साथियों, आप सभी को फिर से एक नया वीडियो के साथ स्वागत करता हूं आप सबका अपना प्यारा इस dream fouji यूट्यूब चैनल में, और मैं आपका दोस्त सुनयन। तो जैसे कि ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हैं कि SSC GD का जो न्यू वैकेंसी वो कब तक आएगा, और भी जो मेरा चैनल का जो पर्सनल मेल आईडी है, ईमेल आईडी, उसमें भी ऐसे बहुत सारे मेल आते हैं कि SSC GD को लेकर जो एग्जाम सिलेबस है उसको लेके एक वीडियो आप लेके आइए, SSC GD का जो बेस्ट बुक है उसके लिए लेके आइए, SSC GD new vacancy, ऐसे हजारों सवाल। लेकिन मैंने सोचा था कि पहले आपका SSC GD का जो 2018 का रिक्रूटमेंट कंप्लीट हो जाए उसके बाद आपके लिए मैं वीडियो लेके आऊँगा। लेकिन आप सभी का बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट था तो इसलिए मैं वीडियो आपके सामने लेके आया हूँ। तो पहले मैं बात करता हूँ आपका जो SSC GD का जो न्यू वैकेंसी है वो लगभग आपका 2021 में जनवरी या फरवरी में आ जाएगा, क्योंकि जब तक 2018 का रिक्रूटमेंट पूरा का पूरा प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाएगा, ये बैच 2018 का बैच जब तक ट्रेनिंग सेंटर में नहीं जाएगा, आपके लिए एसएससी कांस्टेबल जीडी की ओर से कुछ भी रिक्रूटमेंट का कुछ भी नहीं आएगा। लेकिन मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, जैसे ही ट्रेनिंग मतलब फाइनल रिजल्ट जारी हो जाएगा उससे कुछ महीने के बाद आपके लिए एक अच्छा खासा वैकेंसी एसएससी की ओर से आ जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो में मैं बात करूंगा आपका जो SSC GD का एग्जाम सिलेबस है क्या क्या रहता है क्या नहीं, सब कुछ मैं बता दूंगा स्टेप बाय स्टेप। और ये वीडियो का देखने देखने के बाद मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ आपका जो भी एग्जाम सिलेबस को लेकर जो भी डाउट है सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो चलिए पहले देख लीजिए आपका जो SSC GD का जो नोटिफिकेशन में क्या मेंशन किया है, आपको पहले वो देखना होगा। तो देख लीजिए पहले ये जो 2018 का मतलब आपका ये ऑफिशियल नोटिस है। तो चलिए अब हम एक साथ मिलकर SSC GD का एग्जाम सिलेबस देख लेते हैं, और वीडियो को विदाउट स्किप करके देखना, नहीं तो आप समझ नहीं पाओगे, ठीक है। तो चलिए जैसे कि आपको मैं बता दूं, आप सभी को मालूम हो गया है कि अभी जो हाल ही में एसएससी का जो भी एग्ज़ाम होता है वो सब आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होता है। और आपका जैसे ही एग्ज़ाम मतलब रिटन एग्ज़ाम हो जाएगा उसके बाद आपका जो वैकेंसी है, वैकेंसी से आपका 10 गुना कैंडिडेट को फिजिकल के लिए बुलाया जाता है। जैसे मान लीजिए आपका सीट है 50,000, तो उसका 10 गुना 50 इंटू मतलब उसका 10 गुना रेशियो आपके मेडिक आपका फिजिकल के लिए बुलाया जाता है। तो पहले आप लोग देख लीजिए ये जो जनरल आपका जो एग्जाम सिलेबस है देख लीजिए पूरा का पूरा आपका 100 मार्क्स मतलब 100 का 100 का आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन होगा। लेकिन एक चीज, आपको ये एग्जाम में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नो नेगेटिव मार्किंग। लेकिन क्या होता है, अभी हाल ही में नॉर्मलाइजेशन एक गेम है, नॉर्मलाइजेशन आपका जो हार्ड क्वेश्चन होता है उससे आपको एक नंबर दो नंबर आगे पीछे होता है। वैसे बहुत सारे लोगों का ऐसा भी होता है कि आपका जो एग्जाम है उससे नंबर घट भी जाता है, लेकिन वो परसेंटेज में कम होता है। तो देख लीजिए, पहले में हम बात करते हैं जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग, आपका 25 नंबर का होता है और मैक्सिमम आपका एक एक नंबर का होता है पूरा का पूरा 25, ठीक है, 25। और आपको ये अच्छे से करना होगा। इसमें क्या, इसमें ज़्यादातर इतना भी हार्ड नहीं होता है, इजी रहता है। मतलब टेंथ क्लास का एग्ज़ाम है तो इसलिए ज़्यादातर आपका टेंशन करने का बात है नहीं आपका रीजनिंग का। लेकिन जैसे हम बात करेंगे जनरल नॉलेज, जनरल अवेयरनेस, मतलब आपका जो जीके है, जीके का पार्ट्स आपको ध्यान से, मतलब आपको अच्छे से रट के जाना होगा, क्योंकि अभी घुमा फिरा के क्वेश्चन आता है ssc gd का, क्योंकि ऑनलाइन में एग्जाम होता है, एक महीना के अंदर मतलब नॉन स्टॉप एग्जाम चलता है पूरा का पूरा। आपको मैं बताऊंगा, आप ज़्यादा फोकस कीजिए करंट अफेयर्स का, मतलब देश में आपका जो पूरा का पूरा देश विदेश आपको क्या हो रहा है, और जैसे कि करंट अफेयर्स पूरा का पूरा खेल, उसके बाद आपका जैसे कि हाल में आईपीएल खेल हो गया, अभी इसमें कौन जीतेगा, क्या विनर है, इसको लेकर रिलेटेड क्वेश्चन आएगा, क्या कौन गोल्डन पुरस्कार, क्या नोबेल, ऐसा ऐसा एटसेट्रा आएगा। और अभी ज़्यादातर आपका बजट का, मतलब बजट जो शीतकालीन अधिवेशन है, आपका जो बजट होता है ना, उसका भी क्वेश्चन आता है, मतलब कौन सा बजट कितना कितना होता है। और एक चीज़, जितना भी ऑल ओवर इंडिया में जो भी मतलब पॉलिटिक्स लीडर है, उनका जो पार्टी का झंडा है ना, उसका भी याद कर लेना, क्योंकि ssc gd में वो भी आता है। जैसे कि 2018 में आया था मायावती जी का जो आपका इलेक्शन है, उसका जो पार्टी है उसका पार्टी का छाप क्या था, जैसे ऐसे एटसेट्रा। तो देख लीजिए आप general knowledge and general awareness 25 number, मतलब सब आपका टोटल चार पार्ट में होगा, पूरा का पूरा 25 था और आपका मल्टीप्लाई करने से पूरा का पूरा 100 होगा, हो गया। अभी जो मैथमेटिक्स, जो आपका मैथ है, ठीक है, ये भी पच्चीस ट्वेंटी फाइव है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो मैथ में बहुत ज़्यादा वीक है, मतलब वो अच्छे से मैथ नहीं कर पाते हैं। तो मैं आपको मैं बताऊंगा, एक चैनल है tricky math education Adda, tricky math education Adda, आप वो चैनल को फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत अच्छा चैनल है, राजस्थान का चैनल है। उसका बहुत मन वो जो वो जो गुरुजी है ना, ऐसे बहुत अच्छे खासा आपको मैथ समझा देगा, ठीक है। तो अभी देख लीजिए इंग्लिश और हिंदी, ये भी 25 नंबर पे है। लेकिन मैं सबको बताऊंगा कि आप सभी लोग हिंदी में ज़्यादा फोकस कीजिए, क्योंकि हिंदी जो ग्रामर है बहुत ज़्यादा इजी आता है। मतलब इतना इजी मैं क्या बताऊं, इसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा। लेकिन हिंदी ग्रामर जो रहता है ना वो इतना अच्छा खासा इतना इजी रहता है, मैं क्या बताऊं आपको, पूरा का पूरा पच्चीस ट्वेंटी फाइव आ जाएगा आपका जो एग्ज़ाम जो है होता है ना, आप मान के चलिए आपका पूरा का पूरा मार्क्स जो रहता है हिंदी में, और आपका जो जीआई मतलब जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग, उसमें आपका अच्छा खासा मार्क्स आ जाएगा। और मैथ में, क्योंकि जीके का जो सिलेबस है ना भाई, वो बहुत तेज फिर घुमा फिरा के आपके ऊपर कोई लेके आता है एसएससी, क्योंकि टीसीएस को एग्जाम दिया जाता है और आपका जो एग्ज़ाम है ना वो पूरा का दिन भर चलता है एक महीना तक। तो आपका एग्ज़ाम जो जीके है वो आप जितने भी रट लो आपको ठीक से याद नहीं होगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप 10 या बारह बारह कर पाओगे, उतने से ज़्यादा नहीं कर पाओगे, क्योंकि SSC GD में इतना ज़्यादा ईजी जीके नहीं आता है। तो अभी हम बात करेंगे उसका जो जी सिलेबस है उसमें एक एक स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे। और अभी हम बात करेंगे जो जनरल इंटेलिजेंस है ना, आपको उसमें क्या क्या आएगा। आप देख लीजिए उसका सिलेबस, नंबर सिस्टम देख लीजिए। ये जो है जनरल नॉलेज का, सॉरी जीआई का, जो जिसको बोलते हैं रीजनिंग, ठीक है। आपका जो इसमें आएगा रिलेशनशिप का आएगा, मतलब ब्लड रिलेशन, ए, ए रीता उसका भाई है तो उसका माँ इसका क्या हुआ, ऐसे ऐसे बहुत आता है, ठीक है। और नंबर सीरीज आएगा। और सबसे जो आता है अभी हाल ही में विवृति, ठीक है, मतलब आपको कुछ अलग टाइप नॉट, मतलब आपको इसमें जीके जीआई का कुछ पार्ट मतलब क्या होता है 15 या 20 आपको बहुत ज़्यादा इजी आएगा और 5 एक थोड़ा सा घुमा फिरे के आएगा, ठीक है आपका। और नॉन वर्बल टाइप का आएगा, वर्बल टाइप का आएगा, ठीक है। और आपका जो सीरीज कोडिंग डिकोडिंग देख लीजिए, कोडिंग डिकोडिंग, आपका कोडिंग डिकोडिंग क्या होगा क्या नहीं होगा, मैं वो भी जो क्वेश्चन है मैं वो भी आपके लिए लेके आऊंगा नेक्स्ट वीडियो में पूरा का पूरा, ठीक है। आपको डरने का कोई बात नहीं है, आपको जो भी है ना आपका पूरा का पूरा 2021 में आपका भर्ती का सपना पूरा होगा, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, ठीक है। और भी देख सकते हो, फिगर देख सकते हो, सॉरी एक सेकेंड। और बात करते हैं आपका जो जीके है, देख लीजिए आपका जो जीके है मैं बात करूंगा इसमें आपको इसमें बताया गया है जियोग्राफी, इकोनॉमिक। हाँ, आपको जो संविधान है वो अच्छे से पढ़ना होगा और इकोनॉमी अर्थनैतिक इकोनॉमी अच्छे से पढ़ना होगा और साइंस का कुछ पार्ट, जियोग्राफी, इसमें ऐसे बहुत सारे हैं। स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स में आप ज़्यादातर एक काम करना, जितने भी नृत्य है, नृत्य मतलब आसाम का क्या है, आपका बंगाल का क्या है, त्रिपुरा का क्या है, मणिपुर का क्या है, बिहार का क्या है, वो जो है लोकल डांस वो भी आपको अच्छे से पढ़ना होगा। एक तो आएगा ही आएगा हंड्रेड परसेंट, जैसे पिछले बार आया था ऐसे आसाम का क्या है, बिहू, आसाम, ऐसे ऐसे एटसेट्रा आता है, ठीक है।
तो उसके बाद आपको पूरा का पूरा, लेकिन मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आप फोकस कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा आपका जो करंट अफेयर्स है आप उसको अच्छे से रट लीजिए, नहीं तो आप जीके इतना ज़्यादा हार्ड नहीं, ज़्यादा इतना इजी नहीं होता है, ठीक है। अभी मैथमेटिक्स, मैथ जो मैथ होता है, ठीक है, देख लीजिए आपका जो, मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा, इसमें बहुत ज़्यादा इजी मैथ आता है, इतना इजी मैं क्या बताऊँ, बहुत ही इजी। जैसे कि आपका डिस्काउंट आएगा, आपका time and distance ratio, time and work, उसके बाद profit and loss, number system, उसके बाद आपका जो उसके नंबर सिस्टम, ठीक है, अभी रिलेशनशिप, ओके हो गया, और भी profit and loss, average, interest, ठीक है, ऐसे ऐसे करके आपको आएगा। लेकिन इसमें क्या होता है, आप ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन करने का कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये हो गया आपका मैथ का, लेकिन मैथ बहुत ही ईजी आता है। और जो हिंदी है और इंग्लिश है, मैं ये आपको अपने जो नॉलेज है उससे मैं शेयर करूंगा कि प्लीज़ आप लोग SSC GD एग्ज़ाम में ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कीजिए हिंदी ग्रामर को करने के, क्योंकि हिंदी में इतना ज़्यादा इजी होता है, खास करके जो बंगाल लोग हैं उसके लिए तो बहुत अच्छा है। भाई आप इंग्लिश में कितना ज़्यादा कर लोगे, इंग्लिश में कितना ज़्यादा कर लोगे, इंग्लिश में पूरा का पूरा आप कवर नहीं कर सकते हो। तो इसलिए आप कोशिश कीजिए हिंदी को फोकस करने के। हिंदी ग्रामर इतना ईजी आता है कि आपका 25 में से 25 आ जाएगा और इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं तो होता है। तो आपको जो कुछ भी SSC GD को लेकर क्या बुक्स, क्या आपका क्या पढ़ना होगा क्या नहीं होगा, उसको लेकर भी मैं वीडियो लेकर आऊँगा। आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। और जो नया है मेरा चैनल में, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जो नीचे जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस करना। तो चलिए तब तक अच्छे रहिए, खुश रहिए, मुलाकात होगी अगली और एक अच्छा खासा वीडियो के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत, जय बांग्ला।